खबर पटना से आ रही है, जहां जिला प्रशासन की जांच के बाद खान जीएस कोचिंग को बंद किया गया है। कोचिंग के बाहर नोटिस चिपका दिया गया। जिला प्रशासन की जांच के बाद खान जीएस कोचिंग बंद हुआ है। कोचिंग बंद रखने का नोटिस भी कोचिंग के बाहर चिपका दिया गया है। और जिला प्रशासन की जांच कमेटी ने कई खामियां पाई, जिसे लेकर कहा गया था कि इन कमियों को दूर कीजिए। बिहार कोचिंग रेगुलेशन एक्ट का पालन इन कोचिंग संस्थानों में नहीं हो रहा है। khan sir ने जांच दल को जल्द कमियों को दूर करने का हालांकि भरोसा दिया है। आपको बताते चलें कि पटना में khan sir की कोचिंग की जांच की गई और जांच करने गई टीम को यहां पर कई खामियां मिलती हैं। यानी कि जो प्रोटोकॉल्स, जो गाइडलाइंस निर्धारित किए गए हैं सुरक्षा के लिहाज से बच्चों को ध्यान में रखते हुए, वहां पर खामियां देखी गई, जिसके बाद अब इसे बंद किया गया है। और पटना से हमारे साथ सहयोगी रजनीश इस वक्त ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। रजनीश, जांच के दायरे में पटना के तमाम कोचिंग सेंटर, लेकिन बड़ी खबर ये कि khan sir की कोचिंग में भी खामी और उसके बाद इसे बंद किया गया है।
देखिए, विभाग डीएम चंद्रशेखर सिंह के निर्देश पर जो है कल जांच कमेटी जो है लगातार जांच करने में जुटी रही और पटना के तमाम जो ऐसे इलाके हैं, खासकर मुसल्लापुर, भिखना पहाड़ी, नया टोला और जो ऐसे इलाके हैं वहां हड़कंप मचा रहा। जांच कमेटी की जो टीम है उसने khan sir के यहाँ भी दबिश बढ़ाई। उसके बाद khan sir के यहाँ तकरीबन आधे घंटे तक सदर एसडीएम जो है और टाउन डीएसपी के नेतृत्व में लगातार जांच होती रही, जिसमें अभी जाकर सूत्रों से जानकारी मिली है कि बड़े पैमाने पर यानी व्यापक कमियां पाई गई है। जो बिहार कोचिंग रेगुलेशन एक्ट है उसके तहत खान जीएस सेंटर उसका मानक को तय नहीं करता है, पालन नहीं कर पा रहा है।
रजनीश, जरा बताएंगे हमारे दर्शकों को कि किस किस तरह की खामी पाई गई है?
एसडीएम जिला
क्या यहाँ पर जिस रोशनी की, हवादार होने की, बैठने के लिए बच्चों के लिए प्रॉपर इंतजाम की, एग्जिट और एंट्री की कई गाइडलाइंस हैं, उनमें किन किन मापदंडों पे khan sir की ये कोचिंग खरा नहीं उतर रही?
देखिए, बिहार कोचिंग रेगुलेशन एक्ट के मुताबिक डीएम ने 5 बिंदुओं पर जांच की एक तरह से बात कही थी और उसी आधार पर जांच हुई है, जिसमें प्रवेश से लेकर निकासी की व्यवस्था हो, फायर एग्जिट की व्यवस्था हो, अग्निशमन की व्यवस्था हो, इसके साथ साथ जो बिल्डिंग बायलॉज है, सीटिंग अरेंजमेंट है, ये तमाम चीज। और सबसे बड़ी बात है कि रजिस्ट्रेशन है कि नहीं। khan sir के कोचिंग का रजिस्ट्रेशन तो है, लेकिन बाकी जो कमियां है, सीटिंग अरेंजमेंट में काफी कमी पाई गई, कैपेसिटी के मुताबिक जो है जगह नहीं है, प्रवेश और निकासी में कमी है, वेंटिलेशन नहीं है, जो सूरज की रोशनी आए या हवा आए, किसी प्रकार की अगर भगदड़ हो जाए तो वहां पर निकलने की व्यवस्था नहीं है। इसके साथ साथ जो बिल्डिंग बायलॉज है उसका भी मानक तो तय नहीं कर रहा, पालन नहीं कर रहा खान जीएस सेंटर। कुल मिलाकर आज नोटिस चिपका दिए गए हैं। हालांकि नोटिस किसने चिपकाया है ये अभी जानकारी नहीं मिली है, लेकिन खान जीएस सेंटर के दीवार पर बाहर में लिखा हुआ है कि आज कोचिंग बंद रहेगा। जाहिर है सैकड़ों स्टूडेंट हैं जो जानकारी नहीं थी वो आए हैं और वहां से उन्हें लौट कर जाना पड़ रहा है। खबर ये है कि जिला प्रशासन
अच्छा, इन स्टूडेंट्स से रजनीश आपकी बात हो पाई क्या? स्टूडेंट्स की तरफ से जिन खामियों का हवाला अब जांच टीम दे रही है, ये स्टूडेंट्स इन खामियों को देखते थे, उन्हें लगता था कि भाई यहां पर ये व्यवस्था में कमी है, होनी चाहिए इन्हें?
के जो नामांकित बच्चे हैं वो खुलकर कैमरे पर नहीं कह रहे हैं, लेकिन कल प्रोटेस्ट किया गया है पटना के उसी इलाके में जहां पर छात्रों ने खुलकर कहा है कि काफी कमियां हैं और कंजेस्टेड इलाका है, बिल्डिंग मापदंड को पूरा नहीं करता है और इसके साथ साथ कभी भी हादसा होने का डर सता रहा है। यानी मुखर्जी नगर दिल्ली से कहीं ज्यादा खतरनाक पटना का मुसल्लहपुर, भिखना पहाड़ी और नया टोला का इलाका, ये छात्र भी कह रहे हैं। और कुछ देर के बाद News18 की टीम वहां पहुंचेगी और छात्रों से भी बात करेगी कि आखिर क्या सब कमियां है, क्योंकि जो khan sir जो एक तरह से बड़ा नाम है उस कोचिंग में भी अब जिला प्रशासन की दबिश बढ़ गई है, नोटिस भेजा जाएगा। बताया ही जा रहा है कि जिला प्रशासन की टीम अब वहां नोटिस भेजेगी कि आपके यहाँ ये सब कमियां पाई गई है और आप यहाँ कोचिंग रेगुलेशन एक्ट को आप फॉलो नहीं कर रहे हैं, आप उसके मानक को तय नहीं कर रहे हैं।
ठीक ठीक।
जी विभा,
रजनीश, चूंकि khan sir के कोचिंग की चर्चा दूर दूर तक है, यहाँ पर पढ़ने वाले स्टूडेंट्स बड़ी संख्या में पहुंचते हैं, ऐसे में क्या तमाम सेंटर्स, क्योंकि कहा जा रहा है कि प्रयागराज में भी इनका कोचिंग संस्थान है जहां पर बच्चे पढ़ने पहुंचते हैं, तो क्या ये जांच सिर्फ यहां इस पटना के इस इलाके में हुई है या दूसरी जगह पर भी हुई है?
देखिए दिल्ली की जांच की आंच जो है पटना तक पहुंच गई है, लेकिन सिर्फ पटना तक ही सिमट कर नहीं रह जाएगी। जो सूत्र बता रहा है कि khan sir जैसे बड़े संस्थान और कई कोचिंग संचालक हैं जो रडार पर आ गए हैं, जिनके यहाँ छात्रों की संख्या हजारों में, लाखों में है, वैसे कोचिंग पर दबिश बढ़ेगी। और उत्तर प्रदेश में भी कहा जा रहा है khan sir का कोचिंग है और khan sir फिलहाल पटना में नहीं है। रात की जांच के बाद khan sir patna में नहीं, जानकारी मिल रही है। और कहा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में भी जांच टीम जो है वहां पर जांच कर सकती है और इसको लेकर पूरे देश भर में जो कोचिंग रेगुलेशन एक्ट है उसको लेकर भारत सरकार एक तो इसमें नियम बनाने जा रही है और इसके साथ साथ जांच टीम हर जगह गठित करके एक बड़े पैमाने पर कार्रवाई की भी तैयारी है। विभा,
बिल्कुल रजनीश, क्या अब जब ये जांच हो रही है, चूंकि अब जाकर के khan sir के कोचिंग तक टीम पहुंची है, लेकिन ये तो एक एक करके तमाम जगहों तक पहुंचेगी, क्या ऐसे में khan sir की तरफ से कोई प्रतिक्रिया आई है? उन्होंने कुछ कहा है कि ठीक है भाई, हमारे यहाँ अगर ये खामी है तो मैं इसे दुरुस्त कर लूंगा, कब तक कर लूंगा, कोई उनकी तरफ से स्टेटमेंट?
देखिए News18 की टीम लगातार प्रयास में जुटी है कि khan sir जो है अपना पक्ष रखें, क्योंकि कल जिस प्रकार से जिला प्रशासन की टीम पहुंची थी, जांच कमेटी, khan sir ने कन्फेस किया और पूरी बातचीत हुई है। तकरीबन आधे घंटे तक इनसे बातचीत हुई है। जो भी कमियां हैं सदर एसडीएम ने इनके सामने कहा है कि ये सब कमियां हैं, उसके साथ साथ इन्होंने भरोसा दिया है कि इन कमियों को हम दूर करेंगे। लेकिन फिलहाल अभी नोटिस भेजने की तैयारी है और हम कोशिश कर रहे हैं कि khan sir को रिएक्शन दें ताकि जो कमियां हैं वो सामने आ सके और वो अपना पक्ष रख सकें।
बिल्कुल रजनीश, ऐसे में जिन खामियों की चर्चा हम भी कर रहे हैं, आप भी कर रहे हैं और जांच कमेटी भी कर रही है, और अब तो भारत सरकार भी उसे लेकर अब गाइडलाइंस तय करने जा रही है, कड़े कानून बनाने जा रही है, ऐसे में जिस कंजेस्टेड जगह की बात कही जा रही है, ये क्या ऐसा है क्या कि 2-4 दिनों में इसे दुरुस्त कर लिया जाए? तारों का जाल, जहां पर मैं तस्वीरों को देख पा रही हूं या जिन लोगों को पटना की इस जगह के बारे में ग्राउंड रियलिटी पता है, उन्हें पता है कि ये भी इलाका बहुत कंजस्टेड है, सटे सटे मकान हैं, दुकान है और संस्थान भी हैं। ऐसे में क्या इन कमियों को दूर करना आसान है?
बिल्कुल एक बड़ी चुनौती है, ना सिर्फ कोचिंग संचालकों के सामने बल्कि जिला प्रशासन और पूरी सरकार के लिए चुनौती है, क्योंकि बिहार का एक तरह से पटना जो है, बिहार की राजधानी पटना, ये एक टारगेट होता है पेरेंट्स का और यहाँ पर हजारों लाखों बच्चे पढ़ाई करने के लिए पहुंचते हैं। खासकर ऐसे 5-6 चुनिंदा इलाके हैं जहां पर कोचिंग संस्थानों का एक तरह से भरमार है वहां पर, और इन जगहों पर एक तरह से कई कमियों ही कमियां हैं और जिला प्रशासन की टीम अब जांच करने में जुटी है। लेकिन जो बिल्डिंग बायलॉज है उसे एक तरह से कोई भी कोचिंग संस्थान पूरा नहीं कर रहा उन मानकों को, और जो निकासी और प्रवेश है कहीं भी उस तरह की व्यवस्था नहीं है। अगर भगदड़ मच जाए, कोई हादसा हो जाए तो अचानक सैकड़ों बच्चे बाहर निकल सकें। तो लगातार गोपाल मार्केट से लेकर नया टोला, भिखना पहाड़ी, इसके साथ साथ मुसल्लापुर इलाके में लगातार जांच टीम जो है जांच करने में जुटी हुई है। पटना जिले के तमाम सदर के अनुमंडल पदाधिकारी जो डीएम है चंद्रशेखर सिंह है, उनके आदेश पर जो है जांच टीम लगातार जांच में जुटी है और भी कई कमियां पाई गई है जो जांच रिपोर्ट आने के बाद पता चलेगी। हालांकि खबर ये थी, अभी बड़ी खबर हम जानकारी देते हैं, शिक्षा विभाग के एसीएस एस सिद्धार्थ भी कभी भी भौतिक रूप से सत्यापन करने निकल सकते हैं कोचिंग संस्थानों का। यह भी तुरंत की खबर है, हम जानकारी देते हैं, एक्सक्लूसिव जानकारी कि शिक्षा विभाग ने भी अब संज्ञान ले लिया है। एसीएस एस सिद्धार्थ कभी भी राजधानी पटना के उन इलाकों में खुद भौतिक सत्यापन करने के लिए निकल सकते हैं, क्योंकि जिला प्रशासन ने जिस प्रकार से एहतियाती कदम उठाया है, ऐसे में शिक्षा विभाग ने भी एक तरह से सराहना की है और खुद एसीएस फिजिकली जो है कभी भी कोचिंग संस्थान में दबिश बढ़ा सकते हैं, तो जांच करने निकल सकते हैं और इसके लिए कड़ा जो नियम कानून है उसको भी जारी किया जाएगा, गाइडलाइन जारी होगा और इसको लेकर पूरे बिहार सरकार को एक तरह से अब मानकों का पालन करना होगा। कोचिंग संचालकों के लिए बड़ा आदेश जारी किया जाएगा। एसीएस एस सिद्धार्थ कभी भी ऐसा कर सकते हैं और गाइडलाइन जारी हो सकता है। विभाग
बिल्कुल रजनीश, चूंकि khan sir इनका ये कोचिंग संस्थान और उनका खुद का नाम ये चर्चा में रहता है हमेशा से, और इसे पढ़ने और इससे लाभान्वित होने वाले संख्या भी छात्रों की बहुत ज्यादा है। ऐसे में सिर्फ khan sir की ही बात क्यों, तमाम जब कोचिंग सेंटर की बात होगी तो वहां पर 5 जिन बिंदुओं पर जांच हो रही है उनमें कितने बिंदुओं पर ये संस्थान खरे उतर रहे हैं?
देखिए, बिल्डिंग बायलॉज सबसे बड़ी कमी है, क्योंकि एक बिल्डिंग में इस प्रकार से सैकड़ों हजारों बच्चे पढ़ाई करते हैं और जो निकासी है, प्रवेश है, सबसे बड़ा सवाल है कि एक तरफ प्रवेश करने का, एक तरफ निकासी करने की व्यवस्था होनी चाहिए। लेकिन कई ऐसे कोचिंग संस्थान हैं जहां पर लाइब्रेरी भी है और निकलने और प्रवेश करने, एक तरह से बाहर निकलने और प्रवेश करने के लिए कोई एक ही रास्ता है। इसके साथ साथ फायर एग्जिट सिस्टम नहीं है उनके पास, दूसरी बड़ी बात है वेंटिलेशन नहीं है। तीसरी बड़ी बात है बिल्डिंग जो है पूरी तरह से कमजोर है, पुराना भवन है और ये 4 से 5 दशक से ये कोचिंग संस्थान उसी भवन में चल रहा है। बता दें आपको कि धीरे धीरे कोचिंग की संख्या तो बढ़ती गई, लेकिन बिल्डिंग का एक तरह से जो पैमाना है वो नहीं बदला है। और बिहार सरकार के जो कोचिंग रेगुलेशन एक्ट है।
बिल्कुल, यानी एंट्री और एग्जिट एक ही जगह से। और देखिए जो जांच टीम भी पहुंची उसे भी इन एक एक करके ही ऊपर चढ़ना पड़ रहा है, यानी कि अगर कोई हादसा हो जाए तो वहां पर स्थिति कैसी होगी समझा जा सकता है इन तस्वीरों के जरिए। और 5 में से सिर्फ 1 या 2 मानकों पर ये कोचिंग संस्थान, चाहे वो बड़े हों या छोटे हों, खरे उतरते हुए नजर आते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया रजनीश तमाम जानकारी के लिए।